नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इज़ गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर देखो, हम हर समय इस लगन में रहते हैं कि आयुर्वेद की अच्छी फार्मेसी और सस्ती गोली, यानी कि सस्ती दवा या गोली कैप्सूल, और जिसके कोई विशेष साइड इफ़ेक्ट भी ना हो और आम आदमी उसको ले सके, यानी कि जो छोटी होटल पे कप प्लेट धोने वाला भी ले सके, इस तरह की दवाई। क्योंकि स्वास्थ्य तो देखो सबको ही अनमोल लगता है। आज उसकी मजबूरी है कि वो पैसे नहीं खर्च कर सकता, लेकिन इंसानियत के नाते उसका इलाज ज़रूरी है, क्योंकि ये वक्त का तकाजा है। तो मैंने सुबह आपको टेंटेक्स रॉयल हिमालय का <clears throat> उसका वीडियो दिया, बहुत अच्छा वीडियो। और आज मैं आपको, मैंने सुबह भी जिक्र किया था कि मैं बहुत जल्दी आपको शुक्र शक्ति का वीडियो जारी करूँगा, जो मुल्तानी फार्मेसी बनाती है। सबसे पहले तो मुल्तानी नाम आते ही कई लोगों के दिमाग में ये आ जाता है कि ये कोई मुल्तान का मोमडन है। देखो, ऐसा कुछ नहीं, ये हिंदू हैं और दिल्ली के अंदर इतनी बड़ी फार्मेसी है कि बहुत बड़ी है और इसके प्रोडक्ट बहुत हैं, अच्छे अच्छे प्रोडक्ट हैं, महंगे भी हैं, सस्ते भी हैं। और मैं जो काम में मेरे लिए हुए हैं उसका नाम मैं आज दूंगा, वो टेबलेट की शक्ल में है, उसका नाम है शुक्र शक्ति। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, सौ टेबलेट की डिब्बिया मेरे पास, ये डिब्बिया मैं आपको बताता हूँ, ये शुक्र शक्ति की डिब्बिया। उल्टा सुल्टा का मेरे को फर्क पता नहीं चलता, यूं देख लो, यूं देख लो, अब मैंने यूं भी दिखा दिया।
और यूँ भी दिखा दिया, अब मैं क्या कर सकता हूँ। हाँ, ये ये सिक्सटी टेबलेट की ये डिबिया है, हंड्रेड टेबलेट की भी आती है। सिक्सटी टेबलेट की ये डिबिया है और इसकी कीमत एमआरपी, अब इस पे कीमत प्रिंट नहीं हो रही अक्सर। अब ये तो इसका मुझे मालूम नहीं, इसको छोड़िए आप। इसमें जो सौ टेबलेट की आती है डिबिया, उसके एमआरपी तीन सौ इकतीस रुपया है। आप लिख लीजिए, उससे इसकी आप निकाल लेना कीमत। ये शुक्र शक्ति। देखो, एक बात बता देता हूँ मैं आपको, कोई मेरे पर नज़र मत लगाना, क्योंकि दुश्मनों की कमी नहीं है। देखिए, मजाक करते हैं, हमारी आदत कुछ शुरू से ही मजाकिया रही है, और ऐसा कोई वीडियो नहीं कि जिसमें हम कोई टांग पूंछ, कोई गाने की एक लाइन गुनगुना दें। हम जानते हैं कि किन्हीं किन्हीं को अच्छा नहीं लगता तो हम उनसे क्षमा मांगते हैं, लेकिन हम अब वो कुत्ते की पूंछ को अगर बारह साल भी भुंगली में डाल दो और फिर निकालो तो वो टेढ़ी की टेढ़ी रहेगी। तो करीब करीब हमारी यही हालत है। आपको हम अब कितने दिनों के मेहमान हैं, हमें सराय खाली करने का नोटिस मिला हुआ है तो हम उसे ले नहीं रहे हैं, उसको आगे सरका रहे हैं। हनुमान जी से प्रार्थना करके कि बाबा अभी हमें बहुत काम करना है, तो जहाँ तक हम आगे सरका सकते हैं सरकाएंगे, तब तक आप है जो हमें प्यार देते रहिएगा, कोई बुरा नहीं मानेगा। तो शुक्रा शक्ति सौ टेबलेट <clears throat> तीन सौ इकतीस रुपया, यानी कि <clears throat> एक टेबलेट का हुआ तीन रुपया इकतीस पैसा, सवा तीन रुपया मान लो आप। <clears throat> इसकी खुराक होती है दो टेबलेट सुबह दूध के साथ और दो टेबलेट रात को, तो चार टेबलेट तेरह रुपए की हुई। अब देखो आज के वक्त में तेरह रुपए के अंदर क्या आता है, तीन कप चाय आती है।
तो जिनका रोग अधिक नहीं बढ़ा हुआ है, वो अपनी जो भी कोई दवाई ले रहे हैं उनके साथ में ये शामिल कर लें। तो आप यूँ मान के चलो कि रेलगाड़ी के एक इंजन तो लगा हुआ है और डिब्बे ज़्यादा हैं तो वो धीरे ही चलेगी। तो इसको प्लस कर दो, यानी कि एक इंजन और लग जाएगा रेलगाड़ी के तो उसकी चाल फास्ट हो जाएगी, कोई नुकसान नहीं, जल्दी मंजिल पे पहुँच जाएगी। इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं अगर आप इसका गलत दुरुपयोग ना करें तो, क्योंकि मैं बरसों से काम में ले रहा हूँ और खूब मैंने काम में लिए। और जिनका जो एकदम गरीब आदमी है, मेरी बात सुन लो, और कोई दवा साथ में नहीं है उसके, उसको दो गोली सुबह दूध में, दो गोली दोपहर को चाय में और दो गोली रात को दूध में। अगर दूध नहीं मिलता है, पैकेट की थैली ले लें, अरे जैसा भी दूध मिलता है ले लें। गाय का सर्वोत्तम, भैंस का ठीक ठाक और पानी सदा बाहर, है ना। तो वो छः गोली लें। और ये कोर्स 18 साल से लेके और 60 साल की आयु तक वालों के लिए। अब इसके अंदर परहेज में आपको इमली की खटाई नहीं खानी और तली भुनी चीज़ें नहीं खानी, बाकी आप सब खाइए, दही, छाछ, अमरूद, टमाटर, जो भी मौसम की चीज़ है आप सब खाइए। और ये रिजल्ट देगी आपको तीसरे दिन, तीसरे दिन ये रिजल्ट देगी। और रिजल्ट ऐसे आएंगे, मैं आपको क्या बताऊं, मैं बताऊंगा ना तो आप उछल पड़ेंगे। बस ये है, आप साठ रुपए की, पचास रुपए की, चालीस रुपए की कोई महंगी गोली जो खरीदते हो, वैसे रिजल्ट आएंगे इसके। इतनी बढ़िया ये दवाई है शुक्र शक्ति। और इसका कोर्स जो पचास साल के अंदर अंदर हैं वो इकतालीस दिन लें, और इससे ऊपर की आयु वाले हैं और उनको और कोई रोग नहीं है और वो गरीब हैं, तो वो दो महीना ले सकते हैं।
दिन में तीन बार, और जो और कुछ दवा ले रहे हैं, जैसे मान लो कोई च्यवनप्राश खा रहा है या कोई और कोई टॉनिक खा रहा है तो ये दो दफ़े दो दो गोली, इसकी खुराक दो गोली की है, चार सौ या पाँच सौ मिलीग्राम की गोली होगी। तो इसके थोड़े मैं आपको गुण दोष बता देता हूँ। वैसे जो मैंने कह दिया ना, उसको फाइनल मानना, इसमें जो लिखा हुआ है मैं क्या बोलता हूँ उसको सुन लेना बस। हाँ, मुल्तानी सूर्य शुक्र शक्ति टेबलेट के फायदे, नुकसान, उपयोग, विधि और प्राइस। शुक्र शक्ति मुल्तानी फार्मास्यूटिकल द्वारा निर्मित जड़ी बूटियों और लौह भस्म युक्त आयुर्वेदिक दवा है। जैसा नाम से ही पता चलता है, ये दवा केवल पुरुषों के लिए है। इसका मुख्य उपयोग स्पर्म काउंट को बढ़ाने के लिए है। इसका नाम शुक्र शक्ति इसलिए पड़ा है कि ये पूरी शरीर को ताकत तो देगी, लेकिन जिनके शुक्राणु कम हैं या कमजोर हैं या नहीं हैं, उनको ये बढ़ाती है। मुख्य इसका ये है। ये वृक्ष घटकों के कारण उत्तम बाजी कारक है। ये बाजी कारक दवा है और काम शक्ति को बढ़ाती है। इसके सेवन से पुरुष प्रजनन अंगों को ताकत मिलती है, जिससे शीघ्र पतन, इरेक्टाइल डिस्फंक्शन, धातु निकलना आदि में लाभ होता है। ये धातुवर्धक है, वीर्यवर्धक है, शक्तिवर्धक है और बलवर्धक है। लोह भस्म होने से यह शरीर में हीमोग्लोबिन के स्तर को भी सुधारती है। इसके कुछ महीने के सेवन से स्पर्म काउंट में बढ़ोतरी होती है। जो सिर्फ शुक्राणु बढ़ाने के लिए लेते हैं तो गाय के दूध के साथ तीन महीना लें, कोई तकलीफ नहीं। अब मैं आपको बताता हूं कि बनाने वाली फार्मेसी का नाम मैंने बता दिया और इसमें लोह भस्म और जड़ी बूटियां हैं, ये पुरुषों के लिए हैं। और इसके जो कंटेंट्स हैं कितने प्यारे हैं वो बता देता हूं मैं आपको। इसमें ताल मखाना है, रात जो रॉयल के अंदर मैंने कोकिलास शब्द बोला ना, ये संस्कृत में कोकिलाक्स हिज ताल मखाना को ही संस्कृत में कोकिलाक्स कहते हैं। तो रॉयल कैप्सूल में भी ताल मखाना है, इस शुक्रा शक्ति में ताल मखाना है। इससे अंदाज लगा लीजिए कि ताल मखाना कितनी ताकतवर चीज है। हाँ, ताल मखाना इसमें सालम पंजा, सफेद मूसली, कोच के बीज और मिश्री, सफेद चंदन, इलायची और लो बस बस। एक सवाल पैदा होता है मेरे दिमाग में भी और आपके दिमाग में भी, क्योंकि हर तरह का आदमी को सोचना चाहिए। मैं अभी बताऊंगा। कोच के बीज की गिरी है और कोच की गिरी बहुत प्रभावशाली हर्बल दवा हजारों वर्षों से काम में ली जाती है। ये हाइपोथैलेमस पर काम करते हैं। इसके सेवन से सीरम टेस्टोस्टेरोन, लुटिनाइजिंग हार्मोन, डोपामाइन, ये सारी बातें हैं, ये बढ़ती है। सफ़ेद मूसली के आप गुण जानते ही हो। ये जिनसेंग है इंडिया का, बाजी कारक होता है और सेक्स टॉनिक होता है। काम की कमी जो है वो उसको बढ़ाता है, शीघ्र पतन को रोकता है। सफ़ेद मूसली और लो भस्म आयरन है, हेमोग्लोबिन बढ़ाती है, आपको कमजोरी नहीं आने देती और शरीर में पर्याप्त ऑक्सीजन पहुंचाती है। अगर लोह भस्म की कमी की वजह से थकावट जिन लोगों को रहती है, जीभ सूज जाती है, उनके लिए ये बहुत अच्छी दवाई है। लोह भस्म को पीलिया के अंदर भी दिया जाता है। अब इसका शुक्र शक्ति के फायदे कंपनी की ओर से, ये एक सेक्सुअल टॉनिक है। इसमें कौंच, ताल मखाना, सालम पंजा, सफेद मूसली जैसे द्रव्य हैं जो पुरुषों की विशेष रूप से उपयोगी माने गए हैं। ये काम इच्छा और प्रदर्शन में सुधार करती है। ये जोश वर्धक टॉनिक है। इसके सेवन से शरीर को ताकत मिलती है। ये स्पर्म काउंट को बढ़ाती है। ये शीघ्र पतन, स्तंभन दोष, अनैच्छिक शुक्रपात और स्वप्न दोष में लाभदायक है।
ये बाजीकरण है और जिनका लिबिडो कम हो गया, यौन दुर्बलता कम हो गई, जिनको स्वपन दोष और शीघ्र पतन और स्तंभन का टाइमिंग कम हो गया तो उनके लिए बहुत बढ़िया है। इन्होंने खुराक लिखी है, दो गोली दिन में दो बार, सुबह और रात को। स्थिति अनुसार इसे तीन गोली की मात्रा में भी ले सकते हैं। अगर दो दफ़ा आप लेते हैं और आपको लगता है कि अपनी ठीक नहीं है, बहुत कमजोरी है इस मामले में, तो तीन गोली भी ले सकते हैं गाय के दूध के साथ, दूध के साथ, गुलकंद के साथ, आंवले के मुरब्बे के साथ। सूखी कोई चीज नहीं ले। हाँ, तो तीन गोली ले सकते हैं और अपने डॉक्टर से एडवाइस करें। दो दो तो आप लें, अगर तीन तीन लेने की आवश्यकता है तो मुझसे पूछ लें आप। इसे दूध के साथ लें। देखो इसके अंदर लिखा हुआ है, मैं झूठ नहीं बोलूँगा कभी, अगर आपको दिखा हुआ है तो। नहीं तो आप कहेंगे बंदा हर बार दूध ही दूध दूध ही दूध करता है। इसमें साफ लिखा है, इसे दूध के साथ लें, इसे भोजन करने के बाद लें। तो सुबह की खुराक खाना खाने के बाद लीजिए और रात की खुराक खाना खाने के बाद जब आप सोएं तो दूध के साथ लीजिए, या डॉक्टर द्वारा जो एडवाइस करे। अब इसके थोड़े से जो साइड इफेक्ट्स हैं कि इसको कब प्रयोग न करनी चाहिए। ये सभी लिखते हैं कि बच्चों की पहुंच से दूर रखें, रखने भी चाहिए। ये बच्चों का क्या काम है सर? मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है, जो भी नाम वाला वो ही तो बदनाम है। अरे जिसकी बीबी मोटी उसका भी क्या काम है, गद्दे पे बिठा लो गद्दे का क्या काम है, मेरे अंगने में तुम्हारा क्या काम है। तो बच्चों से दूर, हाँ यहाँ बच्चों का काम नहीं। और इस दवा के साथ के अंदर आप दूध और घी और मक्खन और केला केला के ऊपर नीला निशान लगा हुआ है, समझे ना, केला बहुत ताकतवर होता है। खजूर, ठंड के मौसम में अब खजूर चालू हो गए। आदि वीर्यवर्धक आहारों का सेवन अवश्य करें। अगर मान लो आप दूध से नहीं ले पाते, दूध नहीं मिलता, तो ये चीज़ें तो आपको बाजार में मिलती है। तो इस दवा के सेवन के दौरान आप केला, खजूर, जो वीर्य को बढ़ाने वाली चीज़ें हैं, उनका प्रयोग करें। जंक फूड नहीं खाएं, तले भुने हुए या मसालेदार नहीं खाएं, खूब पानी पिए, एक्सरसाइज करें और तनाव कम करें। कब्ज न रहने दे। मैं हर बार कहता हूं कि आप चाहे हजार रुपए की एक गोली ले लो, अगर आपको कब्जी है तो आप ठीक नहीं हो सकते। और ये दवा कब्ज नहीं करेगी, ये मैं आपको बता देता हूं। जिन दवाओं में अफीम का योग होता है वो कब्ज करती है, शुक्र शक्ति कब्ज नहीं करेगी। लेकिन जिनको ऑलरेडी पहले से कब्जी है तो वो कब्जी के लिए कैस्टर ऑयल सबसे श्रेष्ठ। नंबर दो, उनकी इच्छा हो तो इस सब गोल की फक्की लो, वो जैसा भी चाहे वैसा करो, बाकी कब्जी नहीं रहनी चाहिए। अगर कब्जी रहेगी ये दवा लोगे तो फिर परिणाम नहीं आएंगे, आएंगे दस परसेंट आएंगे। हाँ, ये शुक्र शक्ति के बारे में मैंने आपको बताया। और ये अभी मेरे पास रेडी है, मैं एक पैसा भी नफ़ा नहीं लूँगा। जो एमआरपी मुझे याद है तीन सौ इकतीस रुपया है, और साठ वाली की भी जो एमआरपी होगी वो तो जो एमआरपी यहाँ है वही एमआरपी आपके वहाँ है। एमआरपी से एक रुपया भी ज़्यादा लेना गुनाह है, तो मैं आपको दे सकता हूँ क्योंकि ये मेरे पास है, मैंने पहले मंगा के रखी है। अब देखो, एकदम फौज अगर अपने गेट पे आ जावे। अब हमें एक बात याद आ गई, हम सुनाए बिना नहीं रह सकते, क्या करें, आदत से लाचार है। एक राजा जी थे, वो बड़े मस्त मौला राजा जी थे। तो सेनापति ने कहा कि महाराजा आप दिन भर शतरंज खेलते हैं क्या, क्या तकलीफ है? तो दुश्मन की सेना अब दस कोस दूर रह गई है, तैयारी करो। <laughs> दो मिनट का काम है, आने दो उनको, निमट लेंगे, अभी काय को जल्दी करते हो, हमें शतरंज खेल रहे। तो एक दूसरा दरबारी दूसरे दिन आया, तो उसने कहा, महाराजा, कहा क्या अब पाँच कोस ही दूर रह गई है। अरे तू काई को चिंता करता है यार, एक ये प्यादा इधर का इधर बिठा दिया है, निमट लेंगे, कितनी सी फौज होगी, निमट लेंगे। तो राजा के जो ये सिपलासार थे, इनके अंदर एक खाती था। खाती जानते हो आप, जो इमारती लकड़ियाँ बनाता है, कुर्सी टेबल, तो देसी भाषा में खाती कहते हैं और वैसे अंग्रेजी में कारपेंटर या जो भी नाम है, तो वो था। तो अगले दिन वो आया कि महाराजा कहाँ, कि सेना है जो अपना ये जो गेट बंद कर रखा है ना, यहाँ तक आके खड़ी हो गई। क्या करे, क्या, क्या करे, क्या तैयारी करो कि अब एक कहावत है कि उबा खेजड़ा बेज नहीं पाड़ सकते। इसको मैं समझाऊंगा आपको। ये मारवाड़ी में कहावत है कि सरकार उबा खेजड़ा बेज कोने पटक्यो जावे। अब उबा खेजड़ा का मतलब तो ये हुआ लकड़ी, और एकदम से आप कहो कि इसके अंदर छेद कर दो तो उसकी सार भी लानी पड़ेगी, रस्सी भी लानी पड़ेगी और उसमें आधी घंटे का टाइम भी लगेगा। कि राजा अब उबा खेजड़ा बेद नहीं पड़े, अब समय नहीं है, जान बचानी है तो पिछले गेट से हम भी भगते हैं, तुम भी भगो। कब तुम ठहरो, पहले मेरे को भगने दो। तो वो वहां से भग गए। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि कोई चीज हो उसका इस्तेमाल करते हो। मैंने मान लो इसका वीडियो आपको दिया और मुझे मालूम है कि आप कहेंगे भी हमें दो, तो अगर मेरे पास है, मैंने रॉयल के लिए नहीं कहा, मैंने ये रॉयल के लिए यही कहा कि मैं मंगवा दूंगा, लेकिन ये मेरे पास है तो मुझे कोई एतराज़ नहीं। जिसको जहाँ मिलती है सबसे पहले वो वहाँ खर्च करे। मैं सिर्फ पोस्टेज का पैसा लूँगा, इसके अलावा कुछ भी नहीं लूँगा। मैं आपकी सेवा के लिए तैयार हूँ और ये मैं आपको आश्वस्त करता हूँ। देखो, गारंटी की आजकल कोई वैल्यू नहीं रही। ये कांच का गिलास है, ये टूट गया, जो टूट गया सो टूट गया। तो लेकिन इसको हजारों रोगियों को दे चुका, बहुत फाइन रिजल्ट हैं। और मैं भी कभी-कभी सोचता हूँ कि इतनी सस्ती गोली के ऐसे रिजल्ट कैसे हैं, जबकि इससे महंगी महंगी बीस बीस तीस तीस रुपए की गोलियों के रिजल्ट नहीं आते। और ये फार्मेसी है जो विज्ञापन नहीं करती, कोई चीज़ नहीं देती हमारे को, कोई गिफ्ट विफ्ट में या कोई चीज़ कुछ भी नहीं देती। इतनी बड़ी फार्मेसी है, इसको इनको पता ही नहीं कि हमारा कौन सा ब्रांड कैसे चल रहा है। ये सब चीज़ें बनाती हैं और सब चीज़ें बढ़िया बनाती है ये। आगे और इनके जो प्रोडक्ट है उनके बारे में आपको मैं जानकारी दूंगा। आज बस सिर्फ इतना ही। शुक्र शक्ति साठ गोली की डिब्बिया ले सकते हैं और हंड्रेड की लेंगे तो उसमें आपको थोड़ा बेनिफिट रहेगा, है ना। आपकी इच्छा हो आप ले सकते हैं। और मैं इस बात की हाँ कर लूँगा कि अगर आपको फ़ायदा ना हो और अगर ये सील लगी हुई डिब्बी आप दो ले आए तो एक आप मेरे को भेज देना। और बोलो क्या चाहते हो। मैं इसकी एवज में रुपया ना दे करके कोई तिल का तेल दे दूंगा, बादाम का दे दूंगा, मालकांगनी का दे दूंगा, मेरे पास कोई कमी नहीं। इससे ज़्यादा कोई श्योरिटी लेने वाला है? क्यों ले रहा हूँ मैं श्योरिटी? इसलिए ले रहा हूँ कि मुझे कॉन्फिडेंस है, मुझे यकीन है। मैं कोई बात कहता हूँ ना तो उसमें आत्मविश्वास झलकता है। और जो बोलते हैं ना, मुर्दे जैसे बोलते हैं, उनको बोलना नहीं आता, किसने बिठा दिया उनको यूट्यूब के अंदर। आदमी ऐसा बोले कि सामने वाला है ना सुनता रह जाए। अरे दिल होना चाहिए, जिगर होना चाहिए, ढाई हाथ का कलेजा होना चाहिए कि मैं आपसे ये वापस लेने को तैयार हूँ। और इससे ज़्यादा आप क्या चाहते हो? खुली हुई नहीं लूँगा, आप पांच डिब्बी ले आओ, दस ले आओ, दस तक ले लूँगा। और बोलो क्या चाहते हो श्योरिटी में? अब तो खुश हो। इस वीडियो को इतना सब्सक्राइब करो, इतना सब्सक्राइब करो कि ये हर एक छोटा आदमी, मैं वैसे छोटा किसी को नहीं मानता, लेकिन ये लैंग्वेज है, जो होटल पे कप प्लेट धोता है, जो सैलून में नौकरी करता है, जो साफ़ सफ़ाई करता है, वहाँ तक के मतलब आवाज़ पहुँचे। इतना इसको आगे से आगे फॉरवर्ड करो ताकि वो इसका लाभ उठा पाएँ और इस पाजी बीमारी से निजात पाएँ। ये एक तरह से पुण्य का काम है, ये धर्म का काम है। अब बताओ कौन सी फार्मेसी कहाँ बनता है, कहाँ गया, उसके एक विश्वास के ऊपर हम इतनी बड़ी रिस्क अपने ऊपर लेते हैं। ये कम बात नहीं। ये क्या कम है कि दुनिया मर जाने पे याद करती है। ये क्या कम है कि दुनिया मर जाने पे याद करती है। तो आप हमें याद करते रहोगे। अब हम चलते हैं। Tip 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 कर दूं बंद कर दूं? ए, ये।